हेलो एवरीवन, आज की इस वीडियो में हम indian history की कुछ इंपॉर्टेंट बैटल्स करेंगे जिनसे एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है। तो आपको वीडियो ध्यान से और अंत तक देखना है। चलिए स्टार्ट करते हैं। सभी एग्जाम्स के लिए वीडियो इंपॉर्टेंट है। पहला क्वेश्चन है, battle of Haldighati was fought at which place? Haldighati का युद्ध किस स्थान पर लड़ा गया था? तो ये तो बहुत बार पूछा जाता है। Option A Orissa, option B Uttar Pradesh, option C Rajasthan या फिर डी नन। इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी राजस्थान में ये युद्ध लड़ा गया था। battle of Haldighati की बात करें तो किस किस के बीच ये हुआ था? तो महाराणा प्रताप जो कि मेवाड़ के थे और अकबर की जो फोर्सेस थी जिसको मानसिंह के द्वारा लेड किया गया था, इन दोनों के बीच ये युद्ध हुआ था। इसमें क्या हुआ, मुगल विक्ट्री हो गई थी, इसमें मुगलों की जीत हो गई थी। और इसकी लोकेशन क्या थी? हल्दी घाटी, राजसमंद डिस्ट्रिक्ट, राजस्थान में ये हुआ था। year पूछ लिया जाए पंद्रह सौ छिहत्तर, अठारह जून पंद्रह सौ छिहत्तर, या तो किस साल लड़ा गया था या फिर किस किस के बीच लड़ा गया था या फिर कौन सा place था, इनमें से ही पूछा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, battle of Plassey was fought in which year? Plassey का युद्ध किस वर्ष लड़ा गया था? ये लड़ा गया था ऑप्शन बी सत्रह सौ सत्तावन में प्लासी का युद्ध लड़ा गया था, ये तो आप सबको पता होगा। बैटल ऑफ प्लासी में कौन-कौन सम्मिलित थे, यानी कि किस किस के बीच हुआ था? तो ये हुआ था ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी और किसके अगेंस्ट हुआ था? सिराजुद्दौला जो कि बंगाल के नवाब थे। इसका रिजल्ट क्या निकला, जो कि ब्रिटिश थे वो जीत गए और जो मीर जाफर था उसको नवाब ऑफ बंगाल न्यू बना दिया गया, न्यू नवाब ऑफ बंगाल के रूप में उनको क्राउन दे दिया गया। कहाँ पे हुआ था? पलाशी जो कि भागीरथी रिवर के पास है कलकत्ता में। कौन सा साल था? तेईस जून सत्रह सौ सत्तावन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, battle of Buxar was fought in which year? Buxar का युद्ध किस वर्ष लड़ा गया था? तो ये लड़ा गया था, इसका भी पता होगा आपको, ऑप्शन बी सत्रह सौ चौंसठ में बक्सर की लड़ाई हुई थी। तो बैटल ऑफ बक्सर में कौन-कौन सम्मिलित थे, यानी कि किस किस के बीच हुआ था? तो ये हुआ था ब्रिटिश अगेंस्ट मीर कासिम जो कि बंगाल को एडमिनिस्ट्रेशन कर रहे थे। ब्रिटिश और मीर कासिम के बीच युद्ध हुआ था। और इसमें सुजादो, शुजाउद्दौला एंड शाह आलम सेकंड ये भी सम्मिलित थे। इसमें क्या रिजल्ट आया? इसमें भी ब्रिटिश जो थे वो जीत गए थे। कहाँ पे हुआ था? बक्सर बिहार में। कौन सा साल था? सत्रह सौ चौंसठ। तो ये सारे जो बैटल्स हो रहे थे ये ज़्यादातर पावर के लिए हो रहे थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, when was the first battle of tarain happen? Tarain का प्रथम युद्ध कब हुआ था? ये हुआ था ऑप्शन ए इलेवन नाइनटीन वन में तराइन का प्रथम युद्ध हुआ था। इसके अलावा किस किस के बीच लड़ा गया था? तो ये लड़ा गया था पृथ्वीराज चौहान और मोहम्मद गोरी के बीच। तो इसमें क्या रिजल्ट निकला? पृथ्वीराज चौहान इस युद्ध में जीत गए। कहाँ पे हुआ था? तारोरी हरियाणा में युद्ध हुआ था, इसलिए इसको तारोरी बैटल भी बोला जाता है। तराइन की जगह तारोरी भी बोला जाता है। कौन सा साल था? इलेवन नाइन्टी वन। स्क्रीनशॉट लेते चलना सब। अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो मुझे आप कमेंट बॉक्स में बताइए। सेकंड battle of tarain कब हुआ था? तो ये हुआ था इलेवन नाइन्टी टू में, एक साल बाद। किस किस के बीच हुआ था? अगेन पृथ्वीराज चौहान और मोहम्मद गोरी के बीच हुआ था। इसमें रिजल्ट क्या निकला? इस बार मोहम्मद गोरी जीत गए। ठीक है, पिछली स्लाइड में हमने देखा कि पृथ्वीराज चौहान जीत गए थे, इस बार मोहम्मद गोरी जीत गए थे। कहाँ पे हुआ था? वहीं पे हुआ था, तारोरी हरियाणा में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, who won the first battle of Panipat? Panipat का प्रथम युद्ध किसने जीता था? ये जीता है ऑप्शन ए बाबर ने जीता प्रथम युद्ध पानीपत का।
किस किस के बीच हुआ था? बाबर और इब्राहिम लोदी के बीच हुआ था, ये पूछा जाता है। क्या रिजल्ट निकला? बाबर जीत गया। लोकेशन कहाँ पे हुआ था? पानीपत, हरियाणा में। साल कौन सा था? इक्कीस अप्रैल पंद्रह सौ छब्बीस छब्बीस में हुआ था ये। सेकंड battle of Panipat किस किस के बीच हुआ था? अकबर और हेमू के बीच। तो देखो पहला किस किस के बीच हुआ था? बाबर और इब्राहिम लोदी के बीच। दूसरा हुआ था अकबर और हेमू के बीच। कौन सा साल था? पंद्रह सौ छप्पन। और फर्स्ट बैटल में कौन सा साल था? पंद्रह सौ छब्बीस। कितना अंतर आ गया है ना। और पार्टीज कौन सी थी? अकबर अगेंस्ट हेमू। रिजल्ट क्या निकला? मुगल इसमें जीत गए थे। कहीं कहाँ पे हुआ था? पानीपत, हरियाणा में। थर्ड बैटल का कब हुआ था? थर्ड बैटल हुआ था मराठा एम्पायर और दुर्रानी एम्पायर जो कि अफगानिस्तान से है, इन दोनों के बीच। तो यहाँ पे मुगल नहीं, मराठा एम्पायर के बीच हुआ था। रिजल्ट क्या निकला? इसमें अफगान लोग जीत गए थे। कहाँ पे हुआ था? पानीपत और हरियाणा में। साल कौन सा था? जनवरी सत्रह सौ इकसठ। ठीक है, कितने टाइम बाद हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन में बढ़ते हैं। Battle of Khanwa was fought between. Khanwa का युद्ध किसके बीच लड़ा गया था? तो देखो खानवा का युद्ध भी आता है एग्जाम में, इंपॉर्टेंट है ये भी। तो ये लड़ा गया था बाबर और राणा सांगा के बीच। ओके, तो इसमें कौन कौन सम्मिलित थे, किस किस के बीच हुआ था? बाबर और राणा सांगा के बीच। क्या रिजल्ट निकला? मुगल लोग इसमें जीत गए थे। कहाँ पे हुआ था? खानवा, राजस्थान में। साल कौन सा था? पंद्रह सौ सत्ताईस। ओके, पंद्रह सौ छब्बीस में हमने देखा battle of Panipat और पंद्रह सौ सत्ताईस में देख रहे हैं battle of Khanwa. Battle of Ghaghara किस वर्ष लड़ा गया था? घाघरा का युद्ध किस वर्ष लड़ा गया था? तो ये लड़ा गया था ऑप्शन सी पंद्रह सौ उनतीस में। तो बैटल ऑफ घाघरा में किस किस के बीच हुआ था ये? बाबर और मोहम्मद महमूद लोदी जो कि दिल्ली सल्तनत के थे, इनके बीच हुआ था। नुसरत शाह जो कि बंगाल सल्तनत के थे, इन तीनों के बीच हुआ था। रिजल्ट इसमें क्या निकला? मुगलों की जीत हो गई थी। यहाँ से मुगल एम्पायर थोड़ा सा और शक्ति इसमें आ गई थी। लोकेशन कहाँ पे हुआ था? घाघरा नदी बिहार में है जो। साल कौन सा था? पंद्रह सौ उनतीस। अगर एग्जैक्ट डेट याद रखनी हो तो मई सिक्स पंद्रह सौ उनतीस। बैटल ऑफ चौसा किस किस के बीच हुआ था? Battle of Chausa was fought between. Chausa का युद्ध हुआ था option A Sher Shah against Humayun के। शेरशाह और हुमायूं के बीच हुआ था। बैटल ऑफ चौसा में किस कौन कौन सम्मिलित थे? शेरशाह और हुमायूं। रिजल्ट क्या निकला इसमें? मुगल हार गए थे बैटल ऑफ चौसा में। कहाँ पे हुआ था? बक्सर बिहार में पंद्रह सौ उनतालीस में। तो क्रोनोलॉजी भी लगाने को पूछा जा सकता है एग्जाम में, टफ बनाने के लिए कि आपको year दे देंगे और आपको उसके सामने बैटल दे देंगे, तो आपको उसमें से चूज़ करना है कि कौन सा सही है क्रोनोलॉजी में। नेक्स्ट क्वेश्चन है battle of Talikota was fought in which year? Talikota का युद्ध किस वर्ष लड़ा गया था? ये लड़ा गया था ऑप्शन बी पंद्रह सौ पैंसठ में। तो तालीकोटा में कौन कौन सम्मिलित थे? विजयनगर एम्पायर जिसमें अलिया रामा राय थे और दक्कन सल्तनत की अलायंस थी उसमें। रिजल्ट क्या निकला इसमें? विजयनगर एम्पायर जो था वो हार गया। लोकेशन कहाँ पे हुआ था? तालीकोटा कर्नाटक में पंद्रह सौ पैंसठ में हुआ था। Who won battle of Samugarh? Samugarh का युद्ध किसने जीता? तो ये जीता था ऑप्शन ए औरंगजेब ने। बैटल ऑफ समूगढ़ में दारा शिकोह थे, उसके अगेंस्ट कौन थे? औरंगजेब थे। रिजल्ट क्या निकला? औरंगजेब जीत गया। लोकेशन क्या है? समूगढ़ नियर आगरा। सोलह सौ अट्ठावन में ये युद्ध हुआ था।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, in which year battle of Karnal was fought? Karnal का युद्ध किस वर्ष लड़ा गया था? तो ये लड़ा गया था ऑप्शन बी सत्रह सौ उनतालीस में। बैटल ऑफ करनाल में कौन कौन सम्मिलित थे? नादर शाह जो कि पर्शियन एम्पायर से हैं, अगेंस्ट मोहम्मद शाह जो कि मुगल एम्पायर के हैं। इसमें पर्शियन लोग जीत गए थे और जो मुगल एम्पायर था वो हार गया था। करनाल हरियाणा में युद्ध हुआ था चौबीस फरवरी सत्रह सौ उनतालीस को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, first Carnatic war was fought between, Karnataka का प्रथम युद्ध किस बीच लड़ा, किसके बीच लड़ा गया था? तो ये लड़ा गया था इंग्लिश और फ्रेंच फोर्सेस के बीच कर्नाटक का प्रथम युद्ध लड़ा गया था। तो देख लेते हैं, इंग्लिश और फ्रेंच के बीच हुआ था। रिजल्ट का कुछ पता नहीं है, इनकॉन्क्लूसिव है। कर्नाटक रीजन में हुआ था, साउथ इंडियन में, सत्रह सौ चौवालीस से सत्रह सौ अड़तालीस। दूसरा कर्नाटक वार हुआ था, ये भी इनकी सीरीज चली थी, पार्टीज थी। निज़ाम ऑफ हैदराबाद के लिए डिफरेंट पोस्ट के लिए लोग लड़ रहे थे and Nawab of Karnataka, each claimant being supported either by British और फ्रेंच। तो ब्रिटिश और फ्रेंच के बीच ज़्यादातर इसमें अलायंस देखने को मिली थी। रिजल्ट क्या निकला, मुजफ्फर जंग जो था बिकेम हैदराबाद का निजाम, निजाम वो बन गए मुजफ्फर जंग, और मोहम्मद जो अली था वो कर्नाटक का बन गया। कहाँ पे हुआ था? कर्नाटक में। साल कौन सा था? सत्रह सौ उनचास से सत्रह सौ चौवन। तीसरा हुआ था सत्रह सौ सत्तावन से सत्रह सौ तिरसठ, इसमें ब्रिटिश जीत गए थे, इंग्लिश और फ्रेंच फोर्स के बीच ये हुआ था। बैटल ऑफ वांडीवास जो कि थर्ड कर्नाटिक वॉर का पार्ट था, ये सत्रह सौ साठ में हुआ था, ये भी पूछा जाता है बैटल ऑफ वांडीवास। अगर एग्जैक्ट डेट याद रखनी है तो जनवरी बाईस सेवेंटी सिक्सटी कहाँ पे हुआ था? वांडीवासी तमिलनाडु। रिजल्ट क्या निकला? ब्रिटिश जीत गए। पार्टी कौन सी थी? इंग्लिश और French force in India. Battle of Plassey ये तो हमने पिछले स्लाइड में देख लिया है। तो बैटल ऑफ प्लासी कब हुआ था? सत्रह सौ सत्तावन में, याद रखना। फर्स्ट एंग्लो मैसूर बार कब हुआ था, किसने जीता? तो ये जीता था मैसूर ने, और ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी और हैदर अली के बीच ही हुआ था मैसूर के। मैसूर इसमें जीत गए थे, बहुत बड़ी बात है। साउथ इंडिया में हुआ था, सन कौन सा था? सत्रह सौ सड़सठ से सत्रह सौ उनहत्तर तक ये हुआ था। सेकंड एंग्लो मैसूर की बात की बात करें, ये भी सीरीज़ में हुआ था। पहला पार्टी कौन सी थी इसमें? ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी और हैदर अली ऑफ मैसूर। तो ट्रीटी ऑफ मैंगलोर इसमें शामिल, रिजल्ट क्या निकला इसका? ट्रीटी ऑफ मैंगलोर साइन हुई थी इस युद्ध के बाद, restoring the status quo ante bellum. Location South India, साल कौन सा था? सत्रह सौ अस्सी से सत्रह सौ चौरासी। Third Anglo Mysore war British East India Company और टीपू सुल्तान के बीच ही हुआ था, जो कि मैसूर के थे। ब्रिटिश इसमें जीत गए थे और इसके बाद ट्रीटी ऑफ श्रीरंगपट्टनम साइन हुई थी। साउथ इंडिया में हुआ था सत्रह सौ नब्बे से सत्रह सौ बानवे तक। फोर्थ एंग्लो मैसूर वार की बात करें तो British East India Company against Tipu Sultan of Mysore. Result क्या निकला? ब्रिटिश जीत गए इसमें और जो मैसूर था ये सब्सिडरी अलायंस के अंतर्गत आ गया। साउथ इंडिया में ही हुआ था सत्रह सौ निन्यानवे में, ये इंपॉर्टेंट है सन, याद रखना। सत्रह सौ निन्यानवे पूछा जाता है, ठीक है, ये याद रख लेना आप। नेक्स्ट क्वेश्चन है, first Anglo Maratha war happened at which place? प्रथम आंग्ल मराठा युद्ध किस स्थान पर हुआ था? ये हुआ था ऑप्शन ए पुणे में हुआ था। तो किस किस के बीच हुआ था? ब्रिटिश और मराठा के बीच हुआ था। रिजल्ट क्या निकला? मराठा इसमें जीत गए थे। लोकेशन पुणे और साल कौन सा था जिस वर्ष से हुआ था? सत्रह सौ पचहत्तर से सत्रह सौ बयासी तक ये युद्ध चले थे। सेकंड एंग्लो मराठा वार की बात करें तो ब्रिटिश और मराठा के बीच हुआ था। ब्रिटिश इसमें जीत गए। लोकेशन इंडिया, साल कौन सा था? अठारह सौ तीन से अठारह सौ पाँच तक।
थर्ड Anglo maratha war की बात करें तो 1817 से 1818 तक चला था। ब्रिटिश और मराठा के बीच हुआ था। ब्रिटिश इसमें जीत गए थे तो महाराष्ट्र और नेबरिंग एरियाज में युद्ध हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, who won battle of Beni? Beni की लड़ाई किसने जीती? तो ये जीती थी ऑप्शन ए चोला किंग ने। Who won Kalinga war? Kalinga युद्ध किसने जीता था? तो ये जीता था ऑप्शन ए अशोक ने। तो कलिंगा वार जो था वो अशोक और राजा अनंत पद्म पद्मनाभ के बीच हुआ था दो सौ इकसठ बीसी में। तो कलिंग युद्ध में अशोक जीत गए थे। इनके बाद इन्होंने देखा कि कितने सारे लोग युद्ध में मर गए हैं, जिसकी वजह से उनकी फैमिली जो है वो परेशान है, पीड़ित है, दुखी है, लाचार है। तो इस युद्ध के बाद उन्हें इतनी दया आई उन लोगों पे कि भले ही कोई आपका दुश्मन है, लेकिन जब कोई व्यक्ति युद्ध के दौरान मरता है तो जो उसकी फैमिली पीछे छोड़ती है उस पर कितना बुरा प्रभाव पड़ता है। ये सारी चीज़ें देखते हुए उन्होंने अपने जीवन में सोचा कि वो आज के बाद कभी भी युद्ध नहीं करेंगे और उन्होंने इस, इस युद्ध के बाद ही बुद्ध धर्म अपनाया था। विच, ये क्वेश्चन आप सब लोगों के लिए है। Which treaty was signed after the third Anglo Maratha war? तृतीय आंग्ल, आंग्ल मराठा युद्ध के बाद कौन सी संधि पर हस्ताक्षर किए थे? इसका उत्तर आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। और वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, कमेंट करें एंड चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you for watching.